जय श्री राम, जय Hanuman Ji Maharaj. दोस्तों 29 अगस्त मंगलवार के दिन लौंग के प्रयोग आपके जीवन के समस्त प्रकार की समस्याओं से आपको मुक्ति दिला सकता है। देखिए दोस्तों, कई बार मनुष्य अपने जीवन में ऐसी परिस्थितियों में आ जाता है जहां पर वो बहुत ज्यादा कमजोर पड़ जाता है। कई बार कुछ ऐसे व्यक्ति होते हैं जो अपने जीवन में ऐसे मोड़ पर खड़े होते हैं जहां पर वो पूरी तरह से टूटने लग जाते हैं। तो दोस्तों, आप खुद ही बताइए, क्या एक मनुष्य को ऐसी परेशानियों से, ऐसी समस्याओं से हार जाना चाहिए या उसको कुछ ऐसे उपाय करने चाहिए जिससे वो अपने जीवन में इन तरीके की दिक्कतों से बाहर आ सके। तो अगर आप लोग भी अपने जीवन में समस्याओं से, परेशानियों से, कष्टों से बहुत ज्यादा टूट चुके हैं तो वेद पुराण में बताए हुए तीन लौंग और सरसों के तेल के उस उपाय को कर लीजिए जिसके बारे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं। यकीन मानिए दोस्तों, आपको साक्षात Hanuman Ji Maharaj की वो कृपा और वरदान मिलेगा जिसके बाद न केवल आपको अपने जीवन के समस्त प्रकार के दुखों से, परेशानियों, समस्याओं से हाथों हाथ मुक्ति मिल जाएगी, बल्कि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार किसी भी मंगलवार के दिन आप तीन लौंग और सरसों के तेल का उपाय करेंगे तो आपको अपने जीवन में एक चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव देखने को मिलेगा। दोस्तों, कहा जाता है कि मंगलवार के दिन अगर लौंग और सरसों के तेल का उपाय सही मुहूर्त पर विधि विधान से किया जाए तो मान के चलिए Hanuman Ji Maharaj के आशीर्वाद से आपको आपके जीवन के समस्त प्रकार के संकटों से हमेशा हमेशा के लिए मुक्ति मिल जाती है। दोस्तों, हमारे जीवन में कई बार ऐसी परेशानियां आ जाती है जिसके चलते हम बहुत ज्यादा टूटते हुए चले जाते हैं। राहु केतु की दिशा इतनी ज्यादा बिगड़ जाती है कि हमारे जीवन में सब कुछ खराब होने लग जाता है। जीवन में न केवल धन आना बंद हो जाता है बल्कि धन आने के सारे रास्ते बंद हो जाते हैं। कोई ऐसी बीमारी जड़ लेती है हम लोगों को जिसका हम लोग इलाज करा करा के थक जाते हैं। और अगर आपके जीवन में भी कुछ ऐसे ही परेशानियां चल रही है तो सिर्फ आप मंगलवार के दिन तीन लौंग और सरसों के तेल का महा उपाय कर लीजिए और Hanuman Ji Maharaj की कृपा आप पर इस प्रकार से बन जाएगी जिसके बाद आपके जीवन में हर दुखों से आपको तुरंत के तुरंत मुक्ति मिली जाएगी। आप बार बार ये जरूर सोच रहे होंगे कि आखिर मंगलवार के दिन लौंग कहीं उपाय क्यों करना है, तो आपकी जानकारी के लिए बता दे जो Hanuman Ji Maharaj है उनको लौंग बहुत ज्यादा प्रिय है, क्योंकि जो लौंग होती है वो Hanuman Ji के शास्त्र गधे की तरह होती है। इसीलिए कहा जाता है कि Hanuman Ji Maharaj की पूजा में अगर लौंग का प्रयोग नहीं किया जाए तो Hanuman Ji Maharaj की पूजा संपन्न नहीं मानी जाती है। और अगर कोई व्यक्ति यह चाहता है कि Hanuman Ji के सामने उसकी पूजा सिद्ध हो जाए तो उसको भी लौंग का प्रयोग करना चाहिए। दोस्तों, एक बात का ध्यान।
रखिएगा। अगर कोई व्यक्ति Hanuman Ji Maharaj की पूजा पाठ प्रत्येक मंगलवार को दो चार पाँच मिनट निकाल करके करता है तो उस व्यक्ति को अपने जीवन में किसी भी प्रकार के संकट का सामना नहीं करना पड़ता है, क्योंकि Hanuman Ji Maharaj अपने हर भक्तों के संकट को हर लेते हैं, इसीलिए उनको संकट मोचन भी कहा जाता है। और सनातन धर्म में लौंग का अपना एक बहुत ज्यादा विशेष महत्व है। कहा जाता है कि अगर लौंग को खाने में प्रयोग किया जाए, इससे हमारी सेहत अच्छी बनी रहती है। और तंत्र शास्त्र के अनुसार अगर आप लौंग का प्रयोग Hanuman Ji के सामने करेंगे तो आपको साक्षात Hanuman Ji Maharaj का आशीर्वाद मिलेगा ही मिलेगा, जिसके बाद आपके जीवन की कैसी ही मनोकामना हो, जैसे लंबे समय से जो आपकी नौकरी नहीं लग रही थी नौकरी लग जाएगी, बंद पड़ा व्यापार चल पड़ेगा, जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा। न केवल धन ही आएगा बल्कि धन आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे और आप अपने जीवन में जिस कार्य को भी शुरू करेंगे उस कार्य में आपको Hanuman Ji Maharaj की कृपा मिलेगी और आप उस काम में सफल हो जाएंगे। इसीलिए दोस्तों, इस वीडियो को न केवल अपने लिए बल्कि अपने परिवार के भले के लिए लास्ट तक, अंत तक दिखेगा। और अगर आप भी चाहते हैं कि Hanuman Ji Maharaj का आशीर्वाद आपके और आपके परिवार पर सदैव बना रहे, Hanuman Ji Maharaj के आशीर्वाद से आप अपने जीवन में बहुत उन्नति करें, बहुत ही आगे जाएं, कभी भी आपको अपनी जीवन में किसी भी प्रकार के संकट का सामना ना करना पड़े, पूरी विश्वास और पूरी सच्ची श्रद्धा के साथ पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में तुरंत का तुरंत लिख दीजिए Hanuman Ji Maharaj की जय, भगवान श्री राम की जय। और दोस्तों, अब जो हम आपको लौंग के उपायों के बारे में बताने जा रहे हैं, ये उपायों को हम आपको तंत्र शास्त्र, ज्योतिष शास्त्र से बताने जा रहे हैं। हर उपाय को करने की एक मुहूर्त है और मुहूर्त पर अगर आप इन उपायों को करते हैं तो यकीन मानिए दोस्तों, इन उपायों का पलट करके आपको शीघ्र अतिशीघ्र लाभ मिलेगा और आपके जीवन में आप फिर कामयाब होते ही चले जाएंगे। इसीलिए आपसे निवेदन था कि अभी तक अपने वीडियो लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए। सबसे पहला उपाय जो हम आपको बताने जा रहे हैं वो है धन प्राप्ति का महा उपाय। अगर आप चाहते हैं कि Hanuman Ji Maharaj की कृपा से आपके जीवन में धन चारों दिशाओं से खिंचवा चलाएं, आपके जीवन में इतना धन आए फिर आपको धन की कमी ना हो, तो ये महा उपाय कर लीजिए। आपको क्या करना है, आपको एक मिट्टी का दिया लेना है। मिट्टी के दिए में आप लोगों को सरसों का तेल भर लेना, एक सिंदूर की डिबिया लेनी है, लाल सिंदूर की डिबिया ले लीजिए। किसी भी मंगलवार की सुबह नहाए धोए, नहाने धोने के बाद लाल कपड़े पहनेगा, क्योंकि Hanuman Ji Maharaj को लाल रंग बहुत ज्यादा प्रिय होता है। और आपको ये सिंदूर की डिब्बी और ये सरसों के तेल का दीपक लेकर के Hanuman Ji Maharaj के मंदिर जाना है।
Hanuman Ji के मंदिर जाइए। आप लोग इस सिंदूर को इस तेल में भिगोकर के लेख बना लीजिए और इसी का लेख Hanuman Ji Maharaj को लगा दीजिए। आप थोड़ा सा लैब बचा करके लाए। आप अपने घर पर आपकी जो तिजोरी है, आपकी जो अलमारी है या व्यापारी है, व्यापार स्थान पर जहां से पैसे का लेन देन आप करते हैं, इसी लैब से स्वस्तिक का निशान बना दीजिए। इतना उपाय अगर आपने किसी भी मंगलवार के दिन कर लिया, आपके जीवन में कोई ऐसा दोस्त था जिसकी वजह से आपके पास पैसा नहीं आ रहा था, वो दोष हट जाएगा और आपके जीवन में पैसे आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे। जो आपके पास पैसा आएगा वो रुकेगा, अभी टिकेगा भी, उसमें वृद्धि भी होगी। तो सबसे पहले उपाय हमने आपको बता दिया। दूसरा उपाय कर्ज मुक्ति का महा उपाय। दोस्तों शायद ये बात आपको ना पता हो, कहा जाता है जब भी एक व्यक्ति कर्जा ले लेता है उसकी रातों की नींद गायब हो जाती है, वो खाना तक ठीक से नहीं खा पाता है। कर्ज मुक्त जीवन ही सबसे खुशहाल जीवन होता है। और अगर आप भी उन व्यक्तियों में से हैं जिन्होंने कर्जा ले रखा है और अब आप बड़ा परेशान हैं, तो आपको क्या करना होगा। प्रत्येक मंगलवार को सुबह उठे, नहाए धोए, लाल कपड़े पहनिए। आपको एक सरसों के तेल का दीपक लेना है, तीन लौंग लेना है, Hanuman Ji के मंदिर जाइए। Hanuman Ji के मंदिर जाने के बाद इस दीपक को जलाए। दीपक जलाने के बाद इसमें आपको तीन लौंग डांस है, आपको Hanuman Ji के सामने ग्यारह बार हनुमान चालीसा का पाठ करना है। आप मान लीजिए आपको हनुमान चालीसा भी नहीं आता है तो आपको क्या करना होगा, एक हजार आठ बार ओम हनुमते नमः हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं दोस्तों। ओम हनुमते नमः जो बजरंगबली जी का बीज मंत्र है, इसका जो आप करना है, क्योंकि बजरंगबली जी को एक हजार आठ हो गया, एक सौ आठ हो गया, इस तरीके के जो अंक होते हैं बहुत ज्यादा प्रिय होते हैं। इस तरीके से आपको उपाय करना है जब तक आपका कर्ज नहीं खत्म हो जाता है। और यकीन मानिए Hanuman Ji Maharaj की कृपा से आपका कर्ज पूरी तरह से खत्म हो जाएगा। तीसरा उपाय है दोस्तों Mangal ग्रह को मजबूत करने का महा उपाय। दोस्तों शायद यह बात आपको ना पता हो, जिससे व्यक्ति का Mangal ग्रह मजबूत होता है वो गलत निर्णय भी ले लेगा, गलत निर्णय से भी उसका फायदा पहुंचेगा। Mangal ग्रह जिस व्यक्ति का भी मजबूत होता है उस व्यक्ति को जीवन में कभी भी सफल होने से कोई नहीं रोक पाता है। और आप चाहते हैं कि आपका Mangal ग्रह हमेशा आपका साथ दे, आपका Mangal ग्रह है इतना मजबूत हो जाए फिर आपको किसी भी संकट का सामना या किसी भी परेशानी का सामना ना करना पड़े, तो आपको क्या करना होगा, आप लोगों को प्रत्येक मंगलवार को कम से कम दो सौ पचास ग्राम गुड़ ले जाकर के Hanuman Ji Maharaj के मंदिर में दान करना होगा। अगर आप ये प्रत्येक मंगलवार को करना शुरू कर दें तो मान।
के चलिए। Hanuman Ji Maharaj की कृपा आप पर सदैव बनी रहेंगी और आपका Mangal ग्रह हमेशा आपका साथ देगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन था, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन का जो आपका दुर्भाग्य है वो आपसे दूर हो जाए और आपका भाग्य आपका साथ देना शुरू कर दें तो ये उपाय कीजिए जो आपको हम बताना रहे हैं। यह उपाय हम आपको तंत्र शास्त्र के अध्ययन नंबर चौवन से बता रहे हैं। इस उपाय को आपको कैसे करना है बहुत ध्यान से सुनेगा। देखिए, आपको लेना है काला धागा। काला धागा लेने के बाद आपको लेना है सरसों के तेल का दीपक। एक दीपक ले लीजिए, उसमें सरसों के तेल को डाल दीजिएगा और आपको मंगलवार की सुबह से लेकर के सूर्यास्त के बीच में Hanuman Ji Maharaj के मंदिर जाना है। Hanuman Ji Maharaj के मंदिर जाइए, आपने जो काला धागा लिया है इस पे इसको पूरा सरसों के तेल में डाल दीजिए और इसको रख दीजिए Hanuman Ji Maharaj के दाईं चरण के पास। अब आपको वहीं पर 11 बार हनुमान चालीसा का पाठ करना या 108 बार 1008 बार होम सुनते नमः का जाप करना है। बस इतना आपको करना है। अब आपको क्या करना है, ये जो काला धागा है यहाँ Hanuman Ji के ऐसी जगह से लगा लीजिए। ऐसी जगह लगाएं जहां पर Hanuman Ji Maharaj को सिंदूर लगाया गया हो। सिंदूर इस काले धंधे में लग जाए और इसी काले धागे का आप लोगों को धारण कर लेना है अपनी दाएं हाथ में। इतना उपाय अगर आप किसी भी मंगलवार के दिन कर लेते हैं, आपका दुर्भाग्य हमेशा के लिए आपसे दूर हो जाएगा और आपका सौभाग्य आपके साथ हो जाएगा। आप जो भी निर्णय लेंगे उस निर्णय में इससे आपको फायदा पहुंचेगा। इसी प्रकार से अगर आपका व्यापार चौपट पड़ा हुआ है, आप इस चीज को लेकर के बड़ा परेशान, आप चाहते हैं कि आपका व्यापार चल जाए तो यह उपाय कीजिए जो आपको हम बताने जा रहे हैं। आप लोगों को एक ही मंगलवार को एक सरसों के तेल का दीपक लेना है, तीन लौंग लेना है और एक लाल गुलाब की माला लेना है। Hanuman Ji के मंदिर जाइए, सरसों के तेल का दीपक जलाए, उसमें तीन लौंग डाल दीजिए और ये लाल गुलाब की माला भगवान Hanuman Ji को चढ़ा दीजिए। इतना उपाय अगर आप किसी भी मंगलवार के दिन कर लेते हैं तो आपका बंद पड़ा व्यापार Hanuman Ji Maharaj की कृपा से चल जाएगा। आप मान लीजिए दोस्तों, आपको किसी बीमारी ने जकड़ लिया है जिसका आप इलाज करा करा के थक गए तो आपको यहाँ करना होगा। देखिए, Hanuman Ji Maharaj को बूंदी के लड्डू बड़े ज्यादा पसंद है। अगर आप किसी भी मंगलवार के दिन आधा किलो बूंदी का लड्डू Hanuman Ji Maharaj को ले जाकर के भोग लगा देते हैं तो मान के चलिए जी इस बीमारी से आप लोग जूझ रहे थे उस बीमारी से आपको मुक्ति मिल जाएगी। Hanuman Ji Maharaj को प्रसन्न करने के लिए मंगलवार को शाम में Hanuman Ji Maharaj को केवड़े का इत्र और गुलाब की माला चढ़ाएं। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। जय श्री राम।